Ritu and welcome to study more knowledge. तो NCERT हिस्ट्री के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हम डिस्कस कर रहे हैं जो कि CTET के एग्जाम्स में पूछे गए हैं। तो आज हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो डिस्कस करेंगे वो हैं चैप्टर टेन के, जो कि है नए साम्राज्य और राज्य। You can also follow me in social media, Facebook page, Insta ID and Telegram channel. Link आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। क्वेश्चन है, समुद्रगुप्त को सिक्कों में किस वाद्य यंत्र को बजाते हुए दर्शाया गया है? सही ऑप्शन हो जाएगा वीणा। थर्ड ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर आप इसके आप कुछ पिक्चर्स देख सकते हैं। तो ये जो है एक तरह से सिक्के हैं। तो वीणा बजाने वाले राजा के रूप में इसको एक तरह से चित्रित किया गया है। तो समुद्रगुप्त के कुछ अन्य गुणों को सिक्कों पर दिखाया गया है, जैसे कि इस सिक्के पर दिखाया गया है उनको वीणा बजाते हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन, समुद्रगुप्त की निम्नलिखित में से कौन सी ऐसी नीति थी जो विशिष्ट रूप से दक्षिणापथ शासकों के लिए थी? सही ऑप्शन हो जाएगा थर्ड, इन्होंने हार स्वीकार की और इन्हें पुनः शासन करने के लिए अनुमति दी गई। तो जो दक्षिणापथ के शासक थे उनके लिए ये बात कही गई है। देखो, ये सारी चीज़ें हमें पता चलती हैं किससे? समुद्रगुप्त की प्रशस्ति से। प्रशस्ति होती है जो किसी शासक की प्रशंसा में लिखी गई हो। तो कवि ने इसमें राजा की एक योद्धा, युद्धों को जीतने वाला राजा, विद्वान तथा एक उत्कृष्ट कवि के रूप में भरपूर प्रशंसा की है। इसी वजह से क्या कहा जाता है, इसको प्रशस्ति कहा जाता है। उसे यहाँ तक कि ईश्वर के बराबर बताया गया, भाई इक्वल बिल्कुल गॉड के। और ये मानचित्र जो है, जो अभी हम देखेंगे, इस प्रशस्ति में प्राप्त जानकारियों के आधार पर बनाया गया है। हरिसेन चार विभिन्न प्रकार के राजाओं और उनके प्रति समुद्रगुप्त की नीतियों का वर्णन करते हैं। तो यहाँ पर देखो, चार तरह के राज्य यहाँ पर दिखाए गए हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखें, हरे क्षेत्र में जो चिन्हित किया गया है ये वाला या राज्य, ये वाले जो राज्य थे, ये आर्यवर्त के उन नौ शासकों का है ये वाला एरिया, जिन्हें समुद्रगुप्त ने हराकर उनके राज्यों को अपने साम्राज्य में मिला लिया। इसके अलावा कुछ क्षेत्र हैं जो आपको यहाँ लाल बिंदुओं से दिखेंगे, लाल बिंदुओं से जो दर्शाया गया है, ये दक्षिणापथ के बारह शासक थे यहाँ पर। इनमें से कुछ की राजधानियों को लाल बिंदु से दर्शाया गया है, सभी की नहीं है, कुछ की हैं। तो पराजित होने के बाद उन्होंने समुद्रगुप्त के सामने आत्मसमर्पण कर दिया और फिर समुद्रगुप्त ने उन्हें फिर से शासन करने की अनुमति दी। तो ये वाला ही हमारा क्वेश्चन में पूछा गया है। यहाँ पर आप इंग्लिश में इसको देख सकते हैं। बाकी अभी हम आ, बाकी के बारे में देख लेते हैं। बैंगनी रंग में जो दिखाया गया है ये है असम, तटीय बंगाल, नेपाल सहित पड़ोसी देश राज्यों का भीतरी घेरा और उत्तर पश्चिम में कई गण संघ। वे समुद्रगुप्त के लिए उपहार लेकर के आते थे और उनके आदेशों का पालन करते थे, यानी समुद्रगुप्त के आदेशों का, और उनके दरबार में उपस्थित भी होते थे। तो जो ये आप बैंगनी रंग में एरिया देख रहे हो, तो ये असम वाला पूरा एरिया है, नेपाल वगैरह का काफ़ी बड़ा एरिया है ये। इसके बारे में ये बात कही गई है समुद्रगुप्त की प्रशस्ति में। अब ये ब्लू वाला जो एरिया है इसके बारे में देख लेते हैं। ये वाला एरिया, ये नीचे श्रीलंका भी है इसमें, नीले रंग में चिन्हित जो क्षेत्र हैं ये बाहरी क्षेत्रों के शासक हैं, शायद कुषाणों और शकों के वंशज रहे होंगे और श्रीलंका के शासक हैं, श्रीलंका अभी हमने देखा, जिन्होंने समुद्रगुप्त की अधीनता स्वीकार की और अपनी पुत्रियों का विवाह भी उससे किया। नेक्स्ट क्वेश्चन, हर्षवर्धन के दरबार में समय बिताने वाला विदेशी तीर्थयात्री था, तो कौन था ये? ये था वेनसांग। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजा हर्षवर्धन के दरबारी कवि बाण भट्ट ने उनकी जीवनी हर्षचरित्र निम्नलिखित भाषाओं में से किसमें लिखी? तो ये लिखी गई संस्कृत में। तो दरबारी कवि था बाण भट्ट हर्षवर्धन का, तो जीवनी लिखी थी हर्ष की, हर्षवर्धन की इसने हर्षचरित के नाम से, तो ये संस्कृत में इसने लिखी थी। तो यहाँ पर थोड़ा सा देख लेते हैं इसके बारे में। जिस तरह गुप्त वंश के शासकों में अभिले शासकों के बारे में अभिलेखों और सिक्कों से पता चलता है, उसी तरह से कुछ अन्य शासकों के बारे में उसकी जीवनी से पता चलता है। तो ऐसे ही एक राजा हर्षवर्धन भी थे जिनका हमें जीवनी से उनकी पता चलता है, जिन्होंने करीब 1400 साल पहले शासन किया था। तो उनके दरबारी कवि बाण भट्ट ने संस्कृत में उनकी जीवनी हर्षचरित लिखी है और इसमें हर्षवर्धन की वंशावली देते हुए उनके राजा बनने तक का जो सफ़र है उसका वर्णन किया गया है। चीनी तीर्थयात्री वेनसांग काफ़ी समय के लिए हर्ष के दरबार में भी रहे थे और उन्होंने वहाँ जो कुछ देखा उसका विस्तृत वर्णन दिया गया है। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब भी कर ले चैनल को, जिससे कि आपको सभी नोटिफिकेशंस एंड अपडेट्स मिलती रहें। कमेंट करके ज़रूर बताएं कि वीडियो आपको कैसी लगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए stay connected and keep watching study more knowledge. Thanks for watching.